डाक्टर बहादुरलाल इसोसीट प्रोफेसर स्वाइल साइन्स बाबा भगवान दास राजकी महाविद्याले चिमनपुरा साहपुरा जैपुर आज मैं आपको कैल्सियम कमी के लक्षणों में पौधों में कैल्सियम की कमी के क्या लक्षण है इसके बारे में बताऊँगा पौधों में कैल्सियम अचल रहता है अता इसकी कमी के लक्षण पहले पौधों की सीर्स भागों पर दिखाई देते हैं तथा सरवाधिक प्रवाव वाली नई पत्तियां जणे वा तनों पर रहता है इसके अभाव के प्रमुक लक्षण निमन लिखी थाए कैल्सियम के अभाव में मूलों का आकार वब मूलों की संख्या घट जाती है अर्थात जड़ों का आकार और जड़े छोटी रह जाती है और फसलों को प्रभावित करती है नमबर दो नई पत्यों का आकार छोटा एवं विक्रत हो जाता है तीन कैल्सियम की कमी से मक्का में उपर की पत्या मुल कर चिपक जाती है सेम का पौधा काला पढ़ जाता है वा चुकंदर की पत्या मुल कर धब्यदार हो जाती है आलू में ट्यूबर का विकास अवरुद्ध हो जाता है अर्थात आलू की फसलिस से ज़्यादा प्रहाईत होती है कंद का विकास कम हो जाता है और आलू की उपज कम हो जाती है पांच इसके अवहाव में पाउध्य में बिली ये प्रोटीन एवं कार्बोहाइडेट एकत्रित हो जाते हैं छे फूल गोभी पात गोभी वा गाजर की पत्या कैल्सियम की कमी से छोटी रह जाती है तथा किनारे मुण कर प्याले जैसी सन्रचना बना लेते हैं साथ सीर्स कलिका या तो मर जाती है या गुच्छा बना लेती है आठ टमाटर में ब्लूसम, इंड राट या सेव में बिटर पिट नामक विकारी बीमारी कैल्सियम के अभाव से ही पैदा होती है आठ बना लेते हैं